पुनः आप सभी का स्वागत है एक्सीलेंट ई लर्निंग क्लासेज में। और आज का यह वीडियो हाई स्कूल के फिजिक्स का और Light चैप्टर का ये आठवां वीडियो है। सातवें वीडियो तक आपने कल आपने सीखा था कि गोलीय दर्पण के वक्रता त्रिज्या और फोकस दूरी में क्या संबंध होता है। तो आपको एक फार्मूला वहाँ प्राप्त हुआ था कि गोलीय दर्पण का जो वक्रता त्रिज्या होता है वो उसकी फोकस दूरी का आधा होता है। हम्म। चलिए एक और दर्पण बना लीजिए, इसके उभरे हुए पृष्ठ पर पॉलिश लगा दिए, ये इसका मुख्य अक्ष हो गया। यहाँ बीचों बीच में परावर्तक तल का मध्य बिंदु इसका ध्रुव कहलाता है, ये इसका ध्रुव हो गया। अच्छा, इस गोले को अगर हम लोग इमेजिन करें तो इसका वक्रता केंद्र यहाँ आएगा। वक्रता केंद्र और ध्रुव के बीचों बीच बिंदु को फोकस कहते हैं, या मुख्य अक्ष के समांतर चलने वाली प्रकाश की किरण मुख्य अक्ष को जिस बिंदु पर काटती है उसको उसका मुख्य फोकस कहते हैं। एक ही बात है, वो बीचों बीच में ही काटेगा, सी और पी के बीचों बीच में मुख्य अक्ष के समांतर जो किरण जाएगा। चिन्ह परिपाटी आपको हमने बताया था एक वीडियो में, अगर आपको याद होगा तो उसमें हमने बताया था कि दर्पण, ऐसे आप समझिए, फील लीजिए कि यहाँ पर कोई दर्पण रखा हुआ है, चाहे उत्तल हो चाहे अवतल हो, पीछे की ओर की दूरियाँ प्लस मानी जाती हैं, इस ओर की दूरियाँ माइनस, ठीक। ऊपर की ओर की दूरी प्लस में, नीचे की ओर की दूरी माइनस में। ये चिन्ह परिपाटी है। ये हमारा दर्पण रखा हुआ है, तो दर्पण के आगे परावर्तक तल की ओर, ये परावर्तक तल है इधर, इस तरफ से प्रकाश का किरण आएगा और पीछे पॉलिश लगा हुआ है, तो पॉलिश की ओर जो भी दूरियां नापी जाएंगी वो प्लस में होंगी और इस परावर्तक तल के सामने की जो दूरी होगी वो माइनस में होगी। तो वस्तु हमेशा परावर्तक तल के सामने रखते हैं, पॉलिश की ओर तो रखा नहीं जाता। तो वस्तु हमेशा परावर्तक तल की ओर होता है, तो वस्तु की दूरी सदैव ऋणात्मक होती है, माइनस में लिखी जाती है न्यूमेरिकल लगाते समय। अच्छा, और इसका जो फोकस दूरी है उत्तल का, उत्तल का फोकस दूरी देखिए, ये दर्पण के सामने मिलता है, परावर्तक तल की ओर मिलता है। और अवतल का फोकस दूरी, ये अवतल लेंस जिसके दबे हुए तल पर पॉलिश लगा हुआ है, इसका ये मुख्य अक्ष हो गया। इसका जो वक्रता केंद्र मिलता है वो पॉलिश जिस ओर लगा है दूसरी ओर प्राप्त होता है। यहाँ P और P और C के बीचों बीच में F होता है। तो इसका P से F की दूरी को, ध्रुव से फोकस की दूरी को क्या कहते हैं, फोकस दूरी कहते हैं। पी एफ फोकस दूरी है। इसका जो फोकस दूरी होगा वो प्लस में होगा। इसका जो वक्रता त्रिज्या होगा P से लेकर के C की दूरी, ध्रुव से लेकर के वक्रता केंद्र की दूरी को वक्रता त्रिज्या कहते हैं। इसका जो वक्रता त्रिज्या होगा वो भी प्लस में होगा। ठीक, इस बात को आप ध्यान रखेंगे।
दर्पण के सामने जो चीज़ पड़ रहा है वो दूरी माइनस में, और पॉलिश की ओर जो दूरी पड़ेगा, चाहे जो है इसमें भी एक स्थिति में प्रतिबिंब पीछे की ओर बनता है। अवतल दर्पण से आपने प्रतिबिंब बनाना सीखा था, तो जब वह प्रतिबिंब पीछे की ओर बन जाएगा और ध्रुव से उसकी दूरी को हम लोग तब प्लस में लिखेंगे। आज हम लोग स्पेशली इसका न्यूमेरिकल भी कर लीजिए। कल आपने जो सूत्र प्राप्त किया था आर बराबर टू एफ, इससे प्रश्न किस प्रकार से आता है। प्रश्न ये होता है कि यदि किसी दर्पण का वक्रता त्रिज्या, यदि किसी दर्पण का वक्रता त्रिज्या 10 सेंटीमीटर है, वक्रता त्रिज्या 10 सेंटीमीटर है, आर का मान, वक्रता त्रिज्या को कैपिटल आर से लिखते हैं, कैपिटल आर का मान अगर 10 सेंटीमीटर है तो आपको बताना है कि इसकी फोकस दूरी क्या होगी, स्मॉल एफ का मान, इसकी फोकस दूरी कितनी होगी। तो सूत्र आप जानते हैं कि जो वक्रता त्रिज्या है ये फोकस दूरी का दोगुना होता है। तब आप लिखेंगे सूत्र आर बराबर टू एफ से, आर बराबर टू एफ लगा दीजिए, आर बराबर टू एफ से आर का मान हो गया 10 सेंटीमीटर बराबर हो जाएगा टू इंटू एफ। जब आपको एफ का वैल्यू निकालना होगा तो ये दो इसके साथ गुणा में है, गुणा वाली चीज़ें दूसरी ओर बटा में आती हैं। आपको एफ का वैल्यू निकालना है तो दो इसके नीचे भाग के चलाएगा बहुत फुर्ती से, ठीक, दस बटा दो। अब दो से आप दस को भाग करेंगे या काट पीट देंगे तो ये पाँच आ जाएगा। पाँच क्या होगा, सेंटीमीटर में होगा, क्यों, क्योंकि दस सेंटीमीटर में था। पाँच सेंटीमीटर, उसकी फोकस दूरी कितनी होगी, पाँच सेंटीमीटर। ऐसे आपसे कहे कि किसी दर्पण का फोकस दूरी अट्ठारह मीटर है, फोकस दूरी उसका अट्ठारह मीटर है, तो बताओ कि उसका वक्रता त्रिज्या कितना होगा। तो वक्रता त्रिज्या फोकस दूरी का दोगुना होता है। फोकस से ध्रुव की दूरी, ये देखो ये है वक्रता केंद्र, वक्रता केंद्र से ध्रुव की दूरी, ये वक्रता त्रिज्या है और फोकस इसके बीचों बीच में होता है, तो ये दूरी आधी हो जाती है इस पूरे दूरी की। फोकस दूरी आपको पता है कि 18 मीटर है, तो उसका वक्रता त्रिज्या कितना हो जाएगा, फोकस दूरी में दो का गुणा कर दो, इस दूरी को दो बार जोड़ लो तो वक्रता त्रिज्या तक आप पहुंच जाओगे, वक्रता केंद्र तक। तो 18 मीटर अगर फोकस दूरी है तो उसका वक्रता त्रिज्या कितना हो जाएगा, 18 दूनी 36 मीटर। आर बराबर टू एफ में यदि, चलिए एक और न्यूमेरिकल देख लीजिए, यदि एफ बराबर है 18 मीटर तो आपको बताना है आर का मान, वक्रता त्रिज्या कितना होगा। तो आर बराबर होता है टू एफ, इसी में मान रख दीजिए टू इंटू एफ का वैल्यू 18 मीटर, 18 दूना 36 मीटर एम टी आर। अच्छा सुनो, कभी कभी एग्जाम में कह देता है कि अपना उत्तर आप सेंटीमीटर में बताओ, तो आप डरना मत, मीटर को सेंटीमीटर में कर लो, जानते हो ना करना, सौ से गुणा कर दो, एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होते हैं तो छत्तीस मीटर में छत्तीस सौ सेंटीमीटर होंगे। सौ का गुणा कर लेना और इसको सेंटीमीटर में बता देना, उनको भाई जो पसंद आए उस हिसाब से कर लेना। तो ये इसके आधार पर छोटे छोटे प्रश्न, एक नंबर में ये प्रश्न आते हैं। और आज हम लोगों को जो सीखना है कि किसी भी दर्पण के लिए जो वस्तु की दूरी है उसको यू से लिखते हैं। अगर इसके सामने हमने यहाँ वस्तु रखा है तो ध्रुव से सारी दूरियाँ नापी जाती हैं, आपने सीखा होगा और पिछले वीडियो में पढ़ाए थे। तो ध्रुव से सारी दूरियाँ नापी जाती हैं। यहाँ पर कोई वस्तु रखा गया है, वस्तु की दूरी को हम लोग यू से लिखते हैं और उसका जो प्रतिबिंब मान लीजिए यहाँ कहीं बना है तो ध्रुव से प्रतिबिंब की दूरी को बी से लिखते हैं और ये दर्पण की फोकस दूरी को एफ से लिखते हैं। दर्पण की फोकस दूरी क्या होती है? इसके वक्रता त्रिज्या की आधी होती है, बीचों बीच में जहाँ से जो है मुख्य अक्ष के समांतर चलने वाला प्रकाश का किरण मुख्य अक्ष को जिस बिंदु पर काट दे वही उसका फोकस है। और ये काटता कहाँ है? निश्चित है वो भी कि सी और पी के बीचों बीच में ही काटेगा, चाहे उत्तल दर्पण हो चाहे अवतल दर्पण हो। चलो कर लीजिए, बोर्ड को एक मिनट इरेज कर देते हैं, अभी थोड़ा सा बोर्ड का इशू है, आप इसी से काम चलाइए, थोड़ा ध्यान से देखा करिए और शीघ्र ही ये प्रॉब्लम दूर हो जाएगा। गोलीय दर्पण के लिए यू, वी और एफ में संबंध। यू क्या होता है? गोलीय दर्पण से वस्तु की दूरी, गोलीय दर्पण का जो ध्रुव होता है उससे हम लोग वस्तु की दूरी को मापते हैं। वी क्या है? गोलीय दर्पण से प्रतिबिंब की दूरी। एफ क्या होता है? उस गोलीय दर्पण की फोकस दूरी। ठीक, याद रहेगा। यू, वी और एफ। अच्छा, ये सब दूरियां हैं, तो दूरियों का मात्रक क्या होता है? दूरी हो या लंबाई हो, इसका मात्रक metre, centimetre, kilometre, millimetre, micrometre, nanometre, ये सब ढेर सारे मात्रक हैं। आपको टेंशन नहीं लेना है, सारी बात डिटेल में बताएंगे जब भी ये टॉपिक आएगा। यू, वी और एफ में संबंध निकालना है गोलीय दर्पण के लिए। तो गोलीय दर्पण आपको पता है कि दो प्रकार से होते हैं, एक तो उत्तल और दूसरा अवतल। तो सबसे पहले हम लोग अवतल दर्पण के लिए सूत्र ज्ञात करते हैं। अवतल दर्पण के लिए इसमें जो फर्स्ट टॉपिक रहेगा अवतल दर्पण के लिए, चलिए फॉर कॉनकेव मिरर, क्या लिख रहे हैं सर, स्मॉल का लिख दीजिए, ठीक साहब। फॉर कॉनकेव मिरर, इसके लिए तो चलिए एक ठो अवतल दर्पण ले लेते हैं। अवतल दर्पण क्या होता है जी? ऐसा दर्पण होता है जिसके उभरे हुए पृष्ठ पर पॉलिश लगा होता है और इसका दबा हुआ तल परावर्तक तल के रूप में काम करता है। इसके द्वारा बना लगभग पांच स्थितियों का प्रतिबिंब वह वास्तविक होता है और उल्टा होता है। एक स्थिति में इसका प्रतिबिंब सीधा बनता है और दर्पण के पीछे बनता है, बाकी सारा प्रतिबिंब कहाँ बनता है? दर्पण के आगे। ध्यान रखा करो। ये इसका मुख्य अक्ष बना देते हैं, <clears throat> इधर इसका ध्रुव पी, ठीक है, इस दर्पण के सामने कहीं पर एक वस्तु रखा हुआ है, ये हो गया जी, ये दर्पण है, इसका वक्रता केंद्र यहाँ कहीं होगा। वस्तु की दूरी को यू से व्यक्त करते हैं। चलिए इस वस्तु का नाम दे दीजिए, सुंदर सा नाम। इस वस्तु का नाम हो गया ए बी। इस वस्तु का सुंदर सा नाम हो गया ए बी। ठीक, ए बी ये वक्रता केंद्र से बाहर है, इधर कहीं अनंत होगा। अनंत और वक्रता केंद्र के बीच में अगर कोई वस्तु स्थित होता है तो उसका प्रतिबिंब कहाँ बनता है? फोकस और वक्रता केंद्र के बीच में। चलिए इसका प्रतिबिंब हम लोग प्राप्त करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले एक किरण मुख्य अक्ष के समांतर ले चलते हैं, यहाँ लिख देते हैं एफ। एक किरण मुख्य अक्ष के समांतर, मुख्य अक्ष के समांतर वाला किरण कहाँ से गुजरता है? फोकस से। ये चला आया, बड़े प्रेम से गया और बड़े प्रेम से चला आया। आपको प्रतिबिंब प्राप्त करने के लिए दो किरणों की आवश्यकता होती है। एक किरण आप मुख्य अक्ष के समांतर ले गए, दूसरा किरण इसके वक्रता केंद्र से ले जाइए। वक्रता केंद्र से जाने वाली प्रकाश का किरण का क्या होता है? बोलो, गले में खिंच खिंच, बोलो बिना हिचकिच। हाँ। वक्रता केंद्र से जो प्रकाश का किरण जाता है, ये वक्रता केंद्र से जो लाइन खींची जाती है, ये इस दर्पण का अभिलंब होता है किसी भी बिंदु पर। इस बिंदु पर यह अभिलंब के रूप में काम करेगा। और आप जानते हैं कि अभिलंब से आने वाला प्रकाश का किरण उसी मार्ग में फिर वापस लौट जाता है, जिस मार्ग से आया है उसी मार्ग में क्या होगा, ये वापस लौट जाता है। तो ये दूसरा किरण जा रहा है। दोनों परावर्तित किरणें जिस स्थान पर काटती हैं वहीं पर हमको इसका प्रतिबिंब प्राप्त होता है। अगर वास्तव में काट रही हैं तो वास्तविक प्रतिबिंब, अगर हम कल्पना कर रहे हैं कि भैया तुम यहाँ काटते, अगर तुम ऐसे आते तो, तो वो आभासी प्रतिबिंब होता है। यहाँ पर दोनों किरणें एक दूसरे को काट रही हैं, इस प्रतिबिंब का नाम दे दीजिए ये डैश और बी डैश। ये एरो हटा देते हैं जी, ये डैश बी डैश, ये प्रतिबिंब का नाम हो गया। ये सारी दूरियाँ देखो, प्रतिबिंब ध्रुव से प्रतिबिंब की दूरी पी बी डैश है, पी बी डैश भी इस दर्पण के सामने है, दर्पण के सामने की दूरी माइनस में होती है और दर्पण के पीछे की दूरी प्लस में होती है। तो ये प्रतिबिंब भी सामने ही बना है, वस्तु भी सामने रखा है, और देखो इसका फोकस दूरी भी इसके सामने ही मिल रहा है। अवतल होता तो पीछे मिल जाता, जिस तरह पॉलिश लगा है। ठीक, चलिए इसके लिए माना लिख दीजिए, माना एम वन एम टू यहाँ लिख दीजिए एम, ये हो गया एम वन एम टू। माना एम वन एम टू एक अवतल दर्पण है जिसका फोकस एफ, वक्रता केंद्र सी तथा ध्रुव पी है। ठीक, मुख्य अक्ष पर यू दूरी पर एक वस्तु ए बी रखा हुआ है। ए बी से चलने वाली मुख्य अक्ष के समांतर प्रकाश की किरण फोकस से गुजरती है तथा इसके वक्रता केंद्र से जाने वाली प्रकाश की किरण उसी मार्ग में वापस लौट जाती है। दोनों किरणें एक दूसरे को ये डैश, बिंदु ये डैश पर काट रही हैं, तो बिंदु ये डैश पर हमको एक इसका वास्तविक और उल्टा प्रतिबिंब प्राप्त हो रहा है। देखो ये वस्तु ऊपर रखा था, ये नीचे है, तो ये उल्टा है प्रतिबिंब। मुख्य अक्ष के नीचे वाला प्रतिबिंब क्या होता है, उल्टा होता है। तो इसका एक हमको वास्तविक और उल्टा प्रतिबिंब ये डैश बी डैश प्राप्त हो रहा है। ठीक, माना फिर से लिख दीजिए माना में, और माना लेंस की फोकस दूरी, फोकस दूरी, फोकस दूरी क्या है जी, एफ से पी की दूरी, एफ पी बराबर माइनस एफ। माइनस एफ क्यों लिखे सर, क्यों? क्योंकि अब हमको जो है इसका डेरिवेशन करना है और ये एफ दर्पण के सामने की ओर है, तो एफ होता है फोकस दूरी को एफ से लिखते हैं, लेकिन चूंकि ये सामने मिल रहा है तो माइनस एफ यूज करेंगे हम लोग। फोकस दूरी एफ पी बराबर माइनस एफ। अच्छा, इसलिए वक्रता त्रिज्या, वक्रता त्रिज्या क्या है जी, वक्रता केंद्र से ध्रुव की दूरी, सी से लेकर के पी की दूरी। वक्रता त्रिज्या सी पी बराबर क्या हो जाएगा, इस फोकस दूरी का दोगुना होता है, सी पी को हम लोग कैपिटल आर से लिखते हैं, चलिए उसको भी दर्शा दीजिए कैपिटल आर, ये बराबर हो जाएगा फोकस दूरी का दो गुना, तो ये माइनस का टू एफ, ये भी माइनस में रहेगा, क्यों रहेगा, क्योंकि ये भी उसी ओर ही है, हम्म, ये तो होना ही था। अच्छा, वस्तु की दूरी ध्रुव पी से वस्तु की दूरी कितनी है भैया, ये है पी से लेकर के बी, यहाँ पर तो वस्तु रखा है, दूरी पी बी लिख दीजिए भाई, छूट जाता है ये, पी बी बराबर हो जाएगा, वस्तु की दूरी को हम लोग यू से लिखते हैं, तो ये माइनस यू रहेगा क्योंकि ये भी सामने ही मिल रहा है। ठीक है, अच्छा, और ध्रुव से प्रतिबिंब की दूरी क्या है, ध्रुव पी से सारी दूरियां ध्रुव से ही मापनी है, प्रतिबिंब की दूरी को हम लोग बी से लिखते हैं, प्रतिबिंब की दूरी, प्रतिबिंब की दूरी क्या है, पी बी डैश, पी बी डैश, ठीक है, पी से प्रतिबिंब यहाँ बन रहा है तो प्रतिबिंब की दूरी हो जाएगी पी बी डैश, ये बराबर हो जाएगा माइनस बी के, ये भी माइनस में, ये सब सारी चीज़ें, इसकी सारी चीज़ें माइनस में प्राप्त हुई हैं। चलिए अब हम लोग इसका डेरिवेशन शुरू करते हैं। अच्छा, तो सबसे पहले आप त्रिभुज ले लीजिए, दो त्रिभुज, ये आपको पहले नंबर का त्रिभुज दिख रहा है, ये दूसरे नंबर का त्रिभुज दिख रहा है। त्रिभुज संख्या एक और त्रिभुज दो। त्रिभुज का नाम क्या है? त्रिभुज, इस त्रिभुज का नाम है ए बी सी, त्रिभुज ए बी सी तथा दूसरे त्रिभुज का नाम बताओ भैया, A dash B dash C, त्रिभुज A dash B dash C में। अच्छा सुनो, जो बच्चे गणित लिए होंगे उन लोगों ने गणित में पढ़ा होगा, एक गणितज्ञ थे थेल्स, उनका नाम था। तो थेल्स ने बताया कि कोई त्रिभुज है, ऐसे ही कोई त्रिभुज है, बढ़िया सुंदर सा त्रिभुज है, और इस त्रिभुज में किसी एक भुजा के समांतर कोई दूसरी भुजा खींच दी जाए, किसी एक भुजा के समांतर अगर कोई दूसरी भुजा खींच दी जाती है तो ये इसमें दो त्रिभुज बन जाते हैं। इस भुजा के समांतर एक भुजा और खींच देते हैं, चलिए यहाँ पर खींच दिए, इसका सुंदर सा नाम था ये बी सी, और ये जो हमने दूसरी भुजा खींच दी है बी सी के समांतर, इसका नाम हो गया डी ई। तो डी ई समांतर है किसके जी? बी सी के। ये समांतर का चिन्ह होता है, समांतर को अंग्रेजी में पैरेलल बोलते हैं। तो D E is parallel to B C, D E B C के समांतर है। थेल्स ने कहा कि अगर किसी त्रिभुज में एक भुजा के समांतर कोई दूसरी भुजा खींच दी जाती है तो ये जो छोटा वाला त्रिभुज है ना, ये बड़े वाले त्रिभुज से एक निश्चित अनुपात में छोटा होता है। निश्चित अनुपात मतलब कि जितना गुना, जैसे ये बड़ा वाला त्रिभुज है ए बी, ये छोटा वाला त्रिभुज है, जितना गुना ए बी छोटा है, जितना गुना ए डी छोटा है ए बी से, उतना ही गुना ये ही छोटा होगा ए सी से, और उतना ही गुना, जैसे मान लो आधा हो गया, बीचों बीच में हमने खींच दिया, ये त्रिभुज आधे आधे में बट गया, तो ये भुजा आधा हो जाएगा, तो ये भुजा आधा हो जाएगा, ये वाला भुजा भी आधा हो जाएगा। इसकी तीनों भुजाएँ एक समान अनुपात में कम होती हैं या समान अनुपात में ज़्यादा हो जाती हैं, ये होता है। एक निश्चित अनुपात में यह बांटता है। जब निश्चित अनुपात होता है तो जैसे मान लीजिए आप अनुपात निकालिए, निश्चित अनुपात है तो डी ई ये इसका आधार है बटा इसका आधार बी सी, तभी तो अनुपात मिलता है। अनुपात ऐसे तो निकालते हैं, भैया तो मैं पाँच सेंटीमीटर हूँ, वो कहता है मैं पंद्रह सेंटीमीटर हूँ, तो दोनों में क्या अनुपात है? अनुपात निकालने के लिए दोनों को बटा कर दीजिए, पाँच बटा पंद्रह कर देंगे आप, पाँच से पंद्रह लुट जाएगा, तीन बन जाएगा, पाँच का नम पाँच, पाँच तीन पंद्रह, ये एक बटा तीन आपको प्राप्त होगा। तो आप कहेंगे एक अनुपात तीन।
पंद्रह जो है पाँच का तीन गुना है। इन दोनों में एक अनुपात तीन का अनुपात है। अगर इनके पास एक है तो इनके पास तीन है। हाँ ये बात है। तो ये अनुपात जो है सभी भुजाओं का वो समान होता है। डी बटा बी सी ये बराबर होगा, इसका छोटे वाले का भुजा ए डी है ना, और बटा ए बी, तीसरी भुजा ए ई बटा ए सी। अनुपात सभी भुजाओं का आधार का आधार से, लंब का लंब से जो अनुपात होगा वही अनुपात और तीसरी भुजा का भी होगा। इस तरह से होता है। ये किसने कहा था? थेल्स ने। और हम लोगों को अपने फिजिक्स में भी ये थेल्स भाई साहब का जो थ्योरम है, जो प्रमेय है, ये हमारे फिजिक्स में भी चला आया। ऐसे त्रिभुजों को समरूप त्रिभुज कहते हैं जी। समरूप त्रिभुज का एक चैप्टर है, अभी थोड़ा सा बोर्ड का इशू है, लेकिन आप सबको इसी से काम चलाना है। ध्यान से सुनते रहिए, बस पढ़ने से मतलब है। ये जो दोनों त्रिभुज है, ये त्रिभुज और ये त्रिभुज, इन दोनों त्रिभुज को देखिए तो ये दोनों त्रिभुज में ये वाला कोण, यहाँ वाला कोण इस कोण के समान है। क्यों? क्योंकि दो रेखाओं के द्वारा बना हुआ कोण है ये। ये कोण इस कोण के समान होता है, ये वाला कोण इस कोण के समान होता है, इस तरीके से होता है। तो ये कोण इस कोण के समान है, यहाँ पर इसमें नब्बे अंश बन रहा है तो इसमें भी यहाँ पर नब्बे अंश बन रहा है। तीसरा कोण ऑटोमेटिक समान होगा। ये दोनों त्रिभुज क्या है? सर्वांगसम है। त्रिभुज एक और त्रिभुज दो सर्वांगसम है। इस बात को लिख दीजिए, चलिए कर लेते हैं और डिटेल में कर लेते हैं। कोणों का नाम लिख दीजिए। ये सी बी कोण, ये सी बी ये बराबर होगा किस कोण के? बी डैश सी ये डैश, कोण बी डैश सी ये डैश, ये जो कोण है ये इस कोण के बराबर होगा। क्यों बराबर होगा? क्योंकि ये शीर्षाभिमुख कोण है, भिमुख, ये शीर्षाभिमुख कोण है। अच्छा, और कोण ये बी सी, ये बी सी ये बराबर होगा किस कोण के? ये डैश बी डैश सी के। ये बी सी मतलब ये वाला कोण जी, और ये डैश बी डैश सी मतलब ये, ये डैश बी डैश सी, ये वाला कोण जो बीच में मिले, कोण ये डैश बी डैश सी दोनों कितना है? नब्बे अंश। वस्तु सीधे सीधे है, प्रतिबिंब भी सीधे सीधे बनेगा, टेढ़ा प्रतिबिंब नहीं प्राप्त होता। ठीक है, ये दोनों जो है नब्बे नब्बे अंश बन रहा है। अगर इसके दो कोण समान हो गए, किसी त्रिभुज के दो कोण समान हो गए तो तीसरा तो ऑटोमेटिक समान होता है। क्यों? क्योंकि निश्चित होता है कि त्रिभुज के तीनों कोणों का योग कितना होगा? 180। तो बाकी दो समान है तो तीसरा ऑटोमेटिक समान होगा। तो इसलिए आप कह सकते हैं कि त्रिभुज ए बी सी सर्वांगसम है किस त्रिभुज के? ये डैश बी डैश सी के।
ठीक, अगर इस तरीके से है, अगर इस तरीके, अगर ये बात है तो इनका जो अनुपात होगा इसके लंब का और इसके लंब का वो बराबर होगा अनुपात इसके आधार के और इसके आधार के, दोनों के आधार के अनुपात के बराबर होगा। चलिए अब ये सब ख़त्म करते हैं। हम्म तो इसलिए इसमें से जो बेकार की बातें हैं उसको इरेज कर दिया जाए, नहीं तो इसलिए इसकी, इस, इस त्रिभुज की ये वाली भुजा ए बी बटा इस त्रिभुज की ये dash B dash, A B बटा ये डैश बी डैश, इस भुजा का जो अनुपात होगा वही अनुपात इसके आधार का होगा। और इसका अनुपात क्या है जी, बी सी बटा बी डैश सी। ध्यान से देखना दोनों त्रिभुज को, इस त्रिभुज को इस त्रिभुज को, इसका आधार है बी सी और इसका आधार है बी डैश सी, ये भी बी सी बटा बी डैश सी, इसका लंब बटा इसका लंब बराबर इसका आधार बटा इसका आधार। ठीक, ये समीकरण नंबर आप एक मान लीजिए। अब और एक दूसरा त्रिभुज यहाँ ले लीजिए। अब यहाँ से एक सीधी भुजा गिरा दीजिए, इसको नाम दे दीजिए क्यू, नाम हो गया इसका क्यू। ठीक, अब ये वाला जो त्रिभुज बना है, ये वाला त्रिभुज बना है, ये दोनों त्रिभुज भी एक दूसरे के समरूप होंगे। क्यों समरूप होंगे, इसमें भी देखिए यहाँ पर नब्बे अंश कोण बन रहा है, तो में लिख दीजिए इसमें भी इसके कोण वाली बातें, कौन कौन सा कोण M Q F, M Q F ये बराबर होगा किस कोण के, एफ बी डैश ये डैश के, एफ बी डैश ये डैश के, एफ बी डैश ये डैश के। ठीक, दोनों नब्बे अंश है, बराबर हो गया नब्बे अंश। और जो दूस, दूसरा कोण है कोण M F Q, M F Q angle M F Q, ये is equal to होगा किसके, बी डैश एफ ये डैश, ये वाला कोण नंबर दो, कोण बी डैश एफ ये डैश। ठीक है, और ये ये कौन सा कोण है, शीर्षाभिमुख कोण है। चलिए अभी अगर आपको नहीं दिख रहा होगा तो अभी हम हट जाएंगे, तब आपको सब बराबर से दिखेगा, अभी मात्र इसमें समझिए। तो ये दोनों त्रिभुज भी एक दूसरे के समरूप हैं, और समरूप अगर हैं इसलिए त्रिभुज एम एफ क्यू त्रिभुज एम एफ क्यू ये समरूप होगा किस त्रिभुज के? एफ बी डैश ये डैश के, त्रिभुज एफ बी डैश ये डैश के। अगर ऐसा है तो इसका लंब बटा इसका लंब बराबर होगा इसका आधार बटा इसका आधार। अगर इस तरीके से है तो ये होगा, इसलिए इसका लंब क्या है एम क्यू बटा इसका लंब क्या है ये डैश बी डैश, ये बराबर होगा क्या जी, किसके बराबर होगा? इसका आधार बटा इसका आधार, इसका आधार है एफ क्यू बटा F B dash, F Q बटा F B dash, F Q बटा एफ बी डैश। चलिए अच्छा, अगर इन दोनों को आप ध्यान से देखिए, भुजा ए बी और भुजा एम क्यू, तो ये दोनों आपस में समान हैं। क्यों समान है? क्योंकि ये जो किरण है ना, ये मुख्य अक्ष के समांतर है। ये दोनों रेखाएँ एक दूसरे के समांतर हैं। एक दूसरे अगर दो रेखाएँ एक दूसरे के समांतर हैं तो उनकी दूरी जो होती है प्रत्येक स्थान पर समान होती है। ये हो गया यहाँ पर इस स्थान पर दूरी इन दोनों रेखाओं के, और ये हो गया इस स्थान पर दूरी, तो ये दोनों रेखाएँ एक दूसरे के समान होंगी। ए बी बराबर होगा एम क्यू के, ए बी किसके बराबर होगा? एम क्यू के, या एम क्यू कह सकते हैं हम कि एम क्यू बराबर होगा ए बी के। क्यों बराबर होगा? क्योंकि ए एम जो समांतर है बी पी लिख दीजिए, ए एम पैरेलल है बी पी के, इसलिए दोनों समान होगा, ये दोनों लंबाइयाँ समान होंगी। और एक बात, ये जो एफ क्यू है, अगर ये आपका दर्पण छोटे द्वारक का है, ये अगर आपका दर्पण छोटे द्वारक का है तो एफ क्यू, ये जो क्यू वाला बिंदु है, ये इसी के नज़दीक आ जाएगा। एफ क्यू ये बराबर हो जाएगा, लगभग में, लगभग में समान हो जाएगा एफ पी के। तथा यदि दर्पण छोटे द्वारक का हो, राइटिंग हमारी खराब है, आप सब बात सुनना, छोटे द्वारक का हो तब ये जो भुजा है एफ क्यू, एफ क्यू ये लगभग में बराबर हो जाएगा, लगभग का चिन्ह ऐसे लगा दीजिए, एफ क्यू लगभग हो जाएगा एफ पी के। तो चलिए चेंज कर लेते हैं, समीकरण नंबर ये दो समझिए, तब समीकरण दो क्या बन जाएगा, चलिए यहाँ लिख दीजिए। अच्छा इतना नोट कर लीजिए, फिर अभी इतना आप देख लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर यहाँ से करते हैं। इस चीज़ को इरेज करके, इस चीज़ को इरेज करके, इसको आपने देख लिया, अगर नहीं देखे होगे तो वीडियो को आगे पीछे कर सकते हो जी, ये तो रिकॉर्ड है आपके पास, कभी भी कहीं से भी देखो। इसको इरेज कर देते हैं और आगे का हम लोग डेरिवेशन यहाँ पर करते हैं।
थोड़ा सा बड़ा डेरिवेशन है, आपको लगातार अपना ध्यान बनाए रखना होगा। चलिए दो बातें हमें मिली समीकरण दो में कि एम क्यू बराबर है ए बी के और ये जो एफ क्यू है ये एफ पी के समान होगा। तब समीकरण दो क्या बन जाएगा, यहाँ के बाद से फिर यहाँ से करना है, तब समीकरण दो आपका बनेगा एम क्यू बराबर हो गया ए बी के बटा ए डैश बी डैश है, बराबर हो जाएगा एफ क्यू क्या बना, एफ पी बी नहीं सर पी, ठीक है साहब, एफ पी बटा एफ बी डैश। ये समीकरण नंबर तीन आपको बढ़िया सुंदर सा समीकरण प्राप्त हो गया। अच्छा, अगर जो है आप समीकरण एक और समीकरण तीन को देखिए, समीकरण एक और समीकरण तीन को देखिए तो क्या दिख रहा है आपको कि इन दोनों समीकरणों का जो बायां पक्ष है, लेफ्ट हैंड साइड या शॉर्टकट में जो एल एच एस कहते हैं, ये जो समीकरण है इसका बायां पक्ष ये है, इस समीकरण का बायां पक्ष ये है, ये दाहिना पक्ष कहा जाता है, इसको आर एच एस कहते हैं राइट हैंड साइड, इसको एल एच एस कहते हैं लेफ्ट हैंड साइड। तो इन दोनों इक्वेशंस का जो एल एच एस है वो इक्वल है, इन दोनों समीकरणों का बायां पक्ष समान है। देखिए ए बी बटा ए डैश बी डैश और ये भी है ए बी बटा ए डैश बी डैश, अगर बायां पक्ष समान है भैया तो ये बराबर का चिन्ह यही बताता है कि ये इसके बराबर है, और यहाँ पर कह रहा है कि ये इसके बराबर भी है, मतलब कि ये दोनों मान जो है आपस में बराबर है। अब आप लिख दीजिए समीकरण एक तथा समीकरण तीन से, समीकरण फर्स्ट तथा थर्ड से, समीकरण एक और तीन से आपको मिल जाएगा कि दोनों का जो बायां पक्ष अगर वो समान है तो दाहिना पक्ष भी समान होना चाहिए, बिल्कुल होगा। बी सी बटा बी डैश सी बराबर हो जाएगा एफ पी बटा एफ बी डैश। अब चलिए मान रख दीजिए भैया इसमें बी सी, अच्छा चलिए चित्र में देख लीजिए, बी सी का आपको मान निकालना है बी से लेकर के सी तक, तो बी सी का मान तो कुछ आपने माना नहीं था, आपने एक चीज़ माना था कि ध्रुव से वस्तु की दूरी पी बी आपने माना है और पी सी आपने माना है। अगर आप ध्यान से देखिए इस पूरे दूरी में से पी बी में से अगर हमें पी सी निकाल दें, इतनी दूरी पूरे में से अगर इतना हमने निकाल दिया तो इतना हमको प्राप्त हो जाएगा। बी सी बराबर क्या हो जाएगा, बी सी बराबर हो, होगा पूरी दूरी है पी बी, पी बी में से पी सी घटाइए तो पी बी कितना है जी, पी से लेकर के बी तक, ये पी बी है वस्तु की दूरी, ये इसको कहते हैं हम लोग माइनस यू, माइनस लगा दिए। पी सी क्या है, ये पी से लेकर के सी तक इसका वक्रता त्रिज्या है, और वक्रता त्रिज्या ये माइनस टू एफ के बराबर है, तो ये हो जाएगा माइनस का टू एफ।
ठीक, अब यहाँ से देखिए ये माइनस का यू, इसमें दो माइनस हो गए अड़ोसी पड़ोसी। जब दो माइनस अगल बगल होते हैं तो इन चिन्हों का गुणा होता है, और माइनस माइनस का गुणा क्या होता है जी? हम्म, बहुत अच्छे, plus minus U plus two F. चलिए और मान निकालते हैं, इसमें लाइन खींच देते हैं। B dash C, B dash C इसका मान क्या होगा? इसका मान भी नहीं पता है, आपने कुछ नहीं माना है। बी डैश सी का मान निकालने के लिए आपको ये जो पूरी दूरी दिख रही है P C, B dash C बराबर हो जाएगा, ये पूरी दूरी है पी सी, पी सी में से आपको घटाना होगा इतनी दूरी, इतने पूरे दूरी में से पी सी में से अगर आपने पी बी डैश घटा दिया तो आपको मिल जाएगा बी डैश सी का मान, P C minus P B dash. P C का मान क्या है? पी सी का मान है माइनस का टू एफ, इसमें से माइनस करना है। पी बी डैश का मान क्या है? पी बी डैश है ध्रुव से प्रतिबिंब की दूरी, और इसको कहते हैं हम लोग माइनस बी, तो ये बन जाएगा माइनस टू एफ और माइनस माइनस का गुणा प्लस का बी। और किसी का मान निकालना है साहब? एफ पी तो फोकस दूरी है, माइनस का एफ है, और एफ बी डैश क्या है? अच्छा, एफ बी डैश का भी मान निकालना होगा, एफ बी डैश का भी मान निकाल दीजिए। एफ बी डैश बराबर क्या हो जाएगा? इतना मान अगर आपको निकालना है तो इस पूरे मान में से पी बी डैश में से आप घटा दीजिए पी एफ को, पी बी डैश में से पी एफ को घटा दीजिए, तो एफ बी डैश बराबर हो जाएगा पी बी डैश मतलब प्रतिबिंब की दूरी माइनस का बी, और माइनस का पी एफ कितना है जी, माइनस का एफ है, तो ये हो जाएगा माइनस बी और माइनस माइनस का प्लस का एफ। ठीक, अब ये तीनों मान आपको समीकरण चार में रखने हैं। ये सारे मान आपको समीकरण नंबर चार में रखने हैं। ये समीकरण चार, ये समीकरण चार में इन सभी का मान आप रख दीजिए और तिरछा गुणा कर देते हैं। तिरछा गुणा करने पर हमको सूत्र प्राप्त हो जाएगा, और ये सूत्र दर्पण सूत्र भी कहलाता है, मिरर फार्मूला भी कहलाता है। और जो सूत्र अवतल के लिए प्राप्त होगा वही सूत्र, वही सूत्र जो है उत्तल के लिए भी प्राप्त होगा। ये भी रेज कर देते हैं। आप सब इत्मीनान से वीडियो को रोकते हुए एक एक बात को समझते हुए तब आगे बढ़ेंगे, कोई जल्दी है नहीं, मोबाइल आपके पास रहेगा और ये वीडियो हमेशा उपलब्ध रहेगा एनी टाइम। आपको जहाँ तक समझ में आया हो वहाँ तक समझ लीजिए। अगर लगता है कि अभी आगे समझने में हम भूल जाएंगे तो ये उत्तल वाला फिर दूसरे समय में समझ लीजिएगा, इसका प्रैक्टिस करने के बाद में। चलिए बोर्ड का इशू देखिए, ख़त्म होना चाहिए। चलिए ये मान रख देते हैं समीकरण चार में। सभी मान समीकरण चार में रखने पर ये सारा मान समीकरण चार में रख दीजिए। बी सी का मान क्या मिला है? Minus U plus two F बटा बी डैश सी का मान क्या मिला है? बी डैश सी का मान मिला है minus two F plus B, minus का two F plus B is equal to F P क्या है जी? एफ पी फोकस दूरी है सर, ये होगा माइनस एफ और बटा एफ बी डैश क्या है? एफ बी डैश ये है प्रतिबिंब की दूरी एफ बी डैश, हाँ इसका मान है minus B plus F, minus B plus F. चलिए गुणा कर लीजिए, पहले माइनस यू का, ये क्रॉस मल्टीप्लाई आप समझते होंगे कैंची गुणा, पहले माइनस यू का दोनों से गुणा, दोनों से गुणा होगा, फिर प्लस का टू एफ का दोनों से गुणा होगा, ठीक। माइनस यू का दोनों से गुणा करवाते हैं, जब इसका गुणा माइनस बी से होगा तो ये माइनस माइनस का प्लस यू और बी का गुणा यू वी, माइनस यू का प्लस एफ से तो माइनस का यू एफ, टू एफ का माइनस बी से तो माइनस का टू एफ बी, फिर टू एफ का प्लस के एफ से तो टू एफ स्क्वायर, एफ और एफ का गुणा एफ स्क्वायर, ये इज इक्वल टू हो जाएगा माइनस टू एफ का माइनस एफ से तो हो जाएगा प्लस का टू एफ स्क्वायर, और इसमें एक ही स्टेप है तो एक ही बार गुणा होगा, माइनस एफ का फिर बी से होगा तो माइनस का एफ बी बन जाएगा। ठीक है साहब। हम्म देखिए इसके बाएं पक्ष में भी टू एफ स्क्वायर है और दाहिने पक्ष में भी टू एफ स्क्वायर है। इसको आप जो है दाहिने पक्ष में भेज दीजिए, बाएं पक्ष से दाहिने पक्ष में, बाएं पक्ष से जब ये दाहिने पक्ष में जाएगा तो चिन्ह बदल जाता है पक्षांतर करने पर। ये प्लस का टू एफ स्क्वायर है, इधर आएगा तो माइनस का टू एफ स्क्वायर हो जाएगा। अब टू एफ स्क्वायर में से टू एफ स्क्वायर ये घट जाएगा तो क्या हो जाएगा जी, शून्य हो जाएगा। ठीक, या आप यहीं से आप इसको ख़त्म समझ सकते हैं। यू वी को यहीं रोक लीजिए और बाकी सभी को आप पक्षांतर कर दीजिए। बाकी सबका जब आप पक्षांतर करेंगे तो ये यू एफ इधर आएगा, प्लस का यू एफ बन जाएगा, और ये माइनस का टू एफ बी आएगा तो प्लस का टू एफ बी बन जाएगा, और इधर एक माइनस एफ बी पहले से मौजूद है, और ये टू एफ स्क्वायर इधर आएगा तो माइनस का टू एफ स्क्वायर, और ये लूट गया, यहीं पर काट कैंसिल। वैसे एग्जाम में इस तरह से काटना नहीं होता, आप इसको खुद ही मन में समझ लीजिए कि ये ख़त्म हो गया, घट के जीरो हो गया। अब क्या होगा, U B is equal to F B, two F B में से एक एफ बी घट जाएगा तो क्या बचेगा, दो टू एफ बी में से एक टू अगर निकल जाएगा भैया तो एक एफ बी बचेगा। अब दोनों पक्षों को यू बी एफ से भाग कर दीजिए, यू बी एफ से भाग, दोनों पक्षों को भाग कर दीजिए यू बी एफ से, तो ये यू बी सबके नीचे यू बी एफ आ जाएगा, U V F is equal to U V F बटा यू वी एफ, प्लस लगा है लगा दीजिए, एफ बी के नीचे भी यू बी एफ आएगा। जब दोनों पक्ष को भाग कर रहे हैं कर रहे हैं तो सभी जितने भी एलिमेंट होंगे सब भाग होगा। तो यू बी से, इसमें देखिए यू से यू लुट गया, बी से बी बर्बाद हो गया, इसमें यू से यू और एफ से एफ, एफ से एफ, बी से बी, क्या बचा यहाँ पे सब कुछ कट पिट के ऊपर बचा एक और नीचे बचा एफ इज इक्वल टू, यहाँ क्या बचा ऊपर एक नीचे बचा है वी प्लस यहाँ ऊपर एक नीचे यू. ये जो सूत्र प्राप्त हुआ है आपको, यही सूत्र दर्पण सूत्र कहलाता है। और इसी सूत्र का हम लोगों को उपयोग करना है आगे न्यूमेरिकल में कि फोकस दूरी ज्ञात हो, वी क्या होता है, प्रतिबिंब की दूरी ज्ञात हो, तो बताओ वस्तु कितनी दूर पर रखा है, तो इसका मान हम लोग निकालेंगे इसी सूत्र में रख करके। बस एक काम करना होगा कि अगर ये अवतल है तो इसका फोकस दूरी आपको सोचना होगा कि किस ओर पड़ता है, ये दर्पण के किस ओर पड़ता है फोकस दूरी, सामने पड़ता है तो माइनस में लिखा जाएगा इस सूत्र में, और अगर पीछे है, पीछे की जो दूरी होती है उसको प्लस में लिखा जाएगा। ठीक, यही लिख देना, इसे दर्पण सूत्र भी कहते हैं। दर्पण के लिए यही सूत्र है, ये उत्तल के लिए आपने करके देख लिया है। अब हम लोग जो है, सॉरी, आपने अवतल के लिए करके देख लिया है, अब उत्तल के लिए भी इस सूत्र को प्राप्त करना है। ये दर्पण का सूत्र है, दोनों के लिए यही सूत्र प्राप्त होगा। दर्पण से अभी एक जो है प्रतिबिंब प्राप्त करते हैं और उसका हम लोग डेरिवेशन भी करते हैं। ठीक, नोट कर लीजिए।